नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर चक्षु। अगर आप भी लिवर या किडनी संबंधी किसी भी बीमारी से ग्रस्त हैं और ऐसे में सेल्फ मेडिकेशन में एक ऐसी दवा चाहते हैं जो कि उन दोनों ऑर्गन्स को संभाल कर सेफ रख सके और उनके फंक्शन को इम्प्रूव कर सके जिससे कि आपको लक्षणों में सुधार हो, तो उस दवा को हम बोलेंगे होम्योपैथिक Bhumi Amla यानी Phyllanthus niruri. तो अगर आपने Bhumi Amla की कोई वीडियो सुनी है या उसके फ़ायदे आपने जाने हैं तो मैं चाहता हूं कि आप समझें कि कैसे होम्योपैथिक Bhumi Amla आयुर्वेदिक वाले से ज़्यादा बेहतर है और आपकी ज़्यादा सहायता करेगा। तो अगर आप समझदार हैं, आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखेंगे। तो चलिए सबसे पहले इस वीडियो में बात कर लेते हैं कि ये Bhumi Amla क्या है। Bhumi Amla को हम आम भाषा में बोलते हैं भूई आंवला और इसे साइंटिफिक भाषा में बोलते हैं Phyllanthus niruri. लेकिन जब आप इसके बारे में कुछ लिटरेचर ढूंढने बैठेंगे, कोई रिसर्च ढूंढने बैठेंगे, तो वहाँ पे आपको ढूंढना पड़ेगा एक नाम से जिसे हम बोलते हैं शैंकापीड्रा। अब आप इसके बारे में इतना समझ लीजिए कि ये 70 सेंटीमीटर तक का ऊंचा पौधा है। क्योंकि ये पौधा ज़मीन के थोड़ा क्लोज होता है, इस वजह से हम इसे Bhumi Amla कहते हैं। अब इसके पत्तों से, इसके फलों से जो है, इसके बीजों से दवाई बनाई जाती है। होम्योपैथी में जो ये दवा बनती है Bhumi Amla से या भूई आंवला से, उसे हम बोलते हैं Phyllanthus niruri. अब चर्चा करेंगे और जो कि बहुत ही ज़रूरी है बताना आपको कि कौन-कौन से बीमारियों में शैंकापीड्रा, Phyllanthus niruri या भूई आंवला से आपको बेहतरीन रिजल्ट्स मिलेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे लिवर के बारे में। भाई देखिए, अगर आप लिवर के रोगी हैं, खासकर अगर आपको अल्कोहलिक लिवर डिजीज है, यानी शराब का सेवन ज़्यादा करने की वजह से आपके लिवर के ऊपर थोड़ा सा ज़्यादा असर आ रहा है, तो ऐसी कंडीशन में Phyllanthus niruri को लेने से आपको बेहतरीन परिणाम मिलेंगे। हमारे पास बहुत सारे पेशेंट्स आते हैं जो कि अल्कोहल कंज्यूम करने की वजह से ग्रेड टू, ग्रेड थ्री लिवर में पहुंच जाते हैं और ऐसी कंडीशन में कई बार Phyllanthus niruri को देने से पेशेंट्स के अंदर बहुत अच्छे रिजल्ट्स हमें दिखाई देते हैं। स्पेशली जो लिवर के फंक्शंस होते हैं वो इंप्रूव हो जाते हैं और पेशेंट की कंडीशन भी इंप्रूव होती हुई दिखाई देती है। अगर इसके साथ में सपोज करिए कि आपके पास एक ऐसा मरीज आया जिसे फैटी लिवर भी है, जिसका बिलिरुबिन भी बढ़ा हुआ है, लेकिन उसको एग्जैक्टली जॉन्डिस नहीं है, यानी मान के चलें बॉर्डर लाइन के आसपास आप उसका बिलिरुबिन बढ़ा हुआ है, S G O T, S G P T धीरे धीरे करके बढ़ता जा रहा है, लगभग डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ तक पहुंच रहा है। साथ में एक हिस्ट्री मिल जा रही है कि उसे उसने अल्कोहल कंज्यूम करा है और ऐसी कंडीशन में सपोज करिए कि वहां पर अगर डिटेक्ट हो जाए कि हेपेटाइटिस बी भी उस पेशेंट को है, तो कई बार डॉक्टर्स को भी सोच समझ के दवा देनी होती है। तो ऐसी कंडीशन में, इस सिचुएशन में अगर कोई दवा ऐसे मरीज की मदद कर सकती है तो उसका नाम है Phyllanthus niruri यानी bhumi amla. अब जो होम्योपैथी वाली जो ये bhumi amla है ना, ये रेगुलरली अगर आप किसी और होम्योपैथिक दवा के संग में जो लिवर के ऊपर बढ़िया काम करे उसके संग देते हैं तो ऐसे पेशेंट्स की बहुत अच्छी मदद होती है, सिम्टोमेटिकली रिलीफ भी आता है और लिवर की जो लाइफ है ना वो भी बढ़ जाती है। अब देखिए, लिवर सिरोसिस के कई केसेस में Phyllanthus niruri देने से सिम्टोमेटिक बहुत अच्छे रिजल्ट्स मुझे देखने को मिले हैं। और आप जानते हैं कि मैं लिवर सिरोसिस या क्रॉनिक लिवर डिजीज के पेशेंट्स अक्सर अपने ओपीडीज में रेगुलरली देखता हूं। और यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको समझनी चाहिए वो ये कि Phyllanthus niruri एक ऐसी दवा है जो लिवर की बाइल प्रोडक्शन के ऊपर डायरेक्टली काम करती है, उसके बाइल को लिक्विफाई करने में भी हेल्प करती है। इसलिए ये दवा गॉल ब्लैडर की हेल्थ, यानी वो जो कॉन्ट्रैक्टेड गॉल ब्लैडर होता है या पार्शियली कॉन्ट्रैक्टेड गॉल ब्लैडर होता है, ऐसी कंडीशन में गॉल ब्लैडर की हेल्थ को इम्प्रूव करने में और शायद गॉल स्टोन को डिसॉल्व करने में भी फायदेमंद साबित होती है। मैं शायद इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि एक तो वैसे ही गॉल स्टोन को डिसॉल्व करना इतना आसान काम नहीं है, लेकिन अगर आपको गॉल स्टोन से संबंधित कोई परेशानी हो रही हो, सिम्टम्स ज़्यादा आ रहे हो एक्सेप्ट पेन, और लिवर आपका कहीं ना कहीं परेशान कर रहा हो, आपका लिवर अल्कोहल पीने की वजह से ज़्यादा परेशानी में आ रहा हो, तो यहाँ पर bhumi amla यानी Phyllanthus niruri लेने से आपको बेहतरीन परिणाम मिलेंगे। अब जो दूसरा सबसे बड़ा फायदा आपको मिलेगा इस bhumi amla से ना, वो मिलेगा किडनी संबंधी परेशानियों में। अब जैसे हमने अल्कोहलिक लिवर की बात करी, अब भाई जो लोग अल्कोहल कंज्यूम कर रहे हैं उनकी सिर्फ लिवर ही इफेक्ट नहीं हो रहा, उनकी किडनीज भी इफेक्ट हो रही हैं। और स्पेशली जो लोग बियर का कंजम्पशन ज़्यादा करते हैं, अगर उनकी किडनी के ऊपर असर ज़्यादा आने लग जाए और ऐसे में उनकी किडनीज की वजह से जो है उनका यूरिक एसिड का रीएब्जॉर्प्शन बढ़ जाए, यानी उन्हें यूरिक एसिड की परेशानी होने लग जाए, गाउट संबंधी दिक्कतें आने लग जाए, उनके घुटने में, उनके पैरों में, उनके पैर के अंगूठे में बहुत ज़्यादा असहनीय दर्द होने लग जाए और यूरिक एसिड की जो टेंडेंसी हो वो ख़त्म ना हो रही हो। ऐसे में पेशेंट हमारे पास कई बार आते हैं जो शिकायत करते हैं कि भैया उनका पोटेशियम जो है ना वो बहुत ज़्यादा गड़बड़ चल रहा है और पोटेशियम की गड़बड़ी की वजह से शरीर में बहुत असहनीय पीड़ा हो रही है, दर्द हो रहा है, कमज़ोरी आ रही है, पड़े रहने की इच्छा कर रही है। तो ऐसी सिचुएशन में अगर कोई दवा ऐसे पेशेंट की मदद कर सकती है सेल्फ मेडिकेशन में, सेफर डोसेज में, तो वो है Phyllanthus niruri. ये मैं इसको इसलिए समझा रहा हूं कि आपको समझना पड़ेगा कि भाई ये दवा एक डायूरेटिक है, ये किडनी से गंदगी को बाहर निकालने में मदद करती है, जो किडनी यूरिक एसिड को रीएब्जॉर्ब कर रही है उसे भी बाहर फिकवाने में मदद करती है, जो पोटेशियम इम्बैलेंस हो रहा है, मैग्नीशियम इम्बैलेंस हो रहा है उसे भी नॉर्मल करने में बहुत ज़्यादा इफेक्टिव साबित होती है। और सबसे बड़ी बात जो आपके लिए है समझना वो ये कि अगर ऐसे में किडनी स्टोन्स पेशेंट्स को हो रहे हों और वो बर्बरिस वल्गैरिस जैसी दवा को खाने से या बहुत समय तक उसे कंज्यूम करने से अपनी जगह से हिल भी ना रहे हो ना, तो कई बार बर्बरिस के संग में फिलेंथस लेने से बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलने लग जाते हैं, बशर्ते कि आपके पास जो पेशेंट आया हो वो कहीं ना कहीं अल्कोहल कंजम्पशन उसका ज़्यादा हो। अब इसके अलावा अगर फिलेंथस निरूरी आपकी किसी भी तरह से सहायता कर सकती है तो वो है इनडायरेक्ट सहायता। अब इनडायरेक्ट सहायता कैसे है, ध्यान से समझिए भाई। जब लिवर की इतनी सहायता करेगी, किडनी की इतनी सहायता करेगी ना, तो कहीं ना कहीं आपके बॉडी के मेटाबॉलिज्म को इंप्रूव करेगी। और इसमें सबसे अच्छा इफेक्ट अगर मेटाबॉलिज्म में आता है, जो कि रिसर्च में भी पाया गया है, वो है ब्लड शुगर मेटाबॉलिज्म में। खासकर अगर कुछ कोई ऐसा पेशेंट है जो परेशान है कि उसकी फास्टिंग ब्लड शुगर ज़्यादा बढ़ जाती है, पीपी ब्लड शुगर तो फिर भी कंट्रोल में रहती है, तो यहाँ पर फिलेंथस निरूरी रेगुलर लेने से उसकी फास्टिंग ब्लड शुगर में काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट आता है। इसके पीछे की मैं ज़्यादा साइंस समझाने का इस वीडियो में इच्छुक नहीं हूँ, वीडियो बहुत लेंदी हो जाएगी, पर फिर भी मैं चाहता हूँ कि आप समझें कि फास्टिंग ब्लड शुगर अगर किसी भी कारणों से मरीज़ की ज़्यादा बढ़ी रहती है और दवा खाने के बाद भी ज़्यादा कंट्रोल में नहीं आ रही है, तो फिलेंथस निरूरी आपकी पूरी सहायता करेगी। अब क्योंकि ये जो हमारी दवा है ये डायूरेटिक है, किडनी से गंदगी को बाहर कर रही है, तो ये मान के चलिए कहीं ना कहीं ये जो हाई बीपी वाले पेशेंट्स हैं ना, जिनका खासकर सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर बढ़ा रहता है, उन मरीजों की ये दवा बहुत बढ़िया सहायता करने वाली है। तो अगर आप चाहते हैं एक ऐसी दवा जो किडनी से गंदगी, लिवर की गंदगी को साफ करे, ब्लड शुगर भी कंट्रोल करे, आपके बीपी की दवा को भी कम कर दे और साथ में एलर्जी को भी कम करे, तो ये दवा जो फुल पैक्ड दवा है वो दवा का नाम है फिलेंथस निरूरी। तो अगर अभी तक ये फायदे आपको समझ में आ गए हो ना, तो देखो एक सब्सक्राइब का बटन प्लीज जरूर दबा दो। आपका सब्सक्रिप्शन मुझे मोटिवेट करता है कि मैं सही जानकारी, ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन जो आपके फायदे की हो वो आप तक पहुंचा सकूं। अब समझिए कि कैसे bhumi amla यानी Phyllanthus niruri जो होम्योपैथी में मौजूद है ना, वो आयुर्वेद से थोड़ी सी बेहतर है। देखिए ध्यान से समझ लीजिए, Phyllanthus niruri को बनाने के लिए जो ड्रग फार्माकोपिया के रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं उसको फॉलो करना किसी भी होम्योपैथिक ब्रांड के लिए बेहद ज़रूरी होता है। तो वहाँ पर जो कलेक्शन ऑफ ड्रग है, यानी जब हम इकट्ठा करते हैं ड्रग को, तो उसकी क्वालिटी भी मेंटेन करना ज़रूरी होता है और साथ में मेडिसिन का प्रोडक्शन करना या उसे बनाना भी बेहद ज़रूरी होता है। तो अगर आप bhumi amla का पाउडर लेना प्रेफर कर रहे हैं, bhumi amla के कैप्सूल लेना प्रेफर कर रहे हैं, तो उससे बेटर है कि मैं आपसे कहूँगा आप bhumi amla यानी Phyllanthus niruri का मदर टिंचर खरीद के लेके आओ, अच्छी कंपनी का लाओ अगर आपको ज़्यादा डाउट है, और उसे रेगुलरली कंज्यूम करो। ये जो फ़ायदे मैंने अभी आपको बताए थे ना, ये सारे फ़ायदे कहीं ना कहीं आपको ज़रूर मिलने लग जाएंगे। तो भाई अब डोसेज को ध्यान से समझ लीजिए ताकि आपको वो साइड इफेक्ट ना झेलने पड़े। तो भाई डोसेज क्या होनी चाहिए कि Phyllanthus niruri से अगर आपको वो बेनिफिट्स चाहिए जो मैंने वीडियो में डिस्कस करे हैं, तो उसके लिए आपको इसको मदर टिंचर में रेगुलर यूज़ करना चाहिए। लेकिन रेगुलर यूज़ करने का जो नियम है वो ये कि मात्र 10 बूंद दवा आप आधा कप पानी में डालें, एक बार सुबह एक बार शाम रेगुलर कंज्यूम करें और कम से कम कोशिश करें कि 60 दिन तक कंज्यूम करके इफेक्ट देखें कि आपको पहले के मुकाबले कितना बढ़िया इफेक्ट आ रहा है। अगर आप लिवर संबंधी परेशानियों से घिरे हुए हैं, खासकर alcoholic fatty liver disease, hepatitis B या फिर लिवर सिरोसिस या fatty liver grade 2 grade 3, तो ऐसी कंडीशन में आपको कम से कम 15 से 20 बूंद दवा आधा कप से एक ग्लास पानी में डालकर सुबह शाम रेगुलरली 60 दिन तक कंज्यूम करनी चाहिए और अपनी मॉनिटरिंग बीच-बीच में रिपोर्ट्स की, एलएफटी की ज़रूर कराते रहना चाहिए ताकि आपको पता चलता रहे कि ये दवा आपको कितना फ़ायदा कर रही है। अगर आपको कोई भी साइड इफेक्ट दिखे आप फ़ौरन इस दवा की डोज कम कर सकते हैं या निकटतम डॉक्टर से बात करके अपनी डोज को दोबारा सेट करवा सकते हैं। अगर आप किडनी संबंधी परेशानी से जूझ रहे हैं तो बिल्कुल सीधी सी कहानी है कि आप इसकी डोज को ज़्यादा ना बढ़ाएं। आप मात्र 10 बूंद दवा के हिसाब से सुबह शाम या ज़रूरत पड़ने पर सुबह दोपहर शाम के हिसाब से 2 चम्मच पानी में डालकर या आधा कप पानी में डालकर इसे रेगुलरली कंज्यूम करें और 60 दिन तक रेगुलर लें। अगर आप लगातार लेंगे इस दवा को और 60 दिन तक लेंगे तो किडनी संबंधी परेशानी में तो बहुत ही बढ़िया इफेक्ट आपको दिखने लग जाएगा। अगर आप पित्ताशय की पथरी गलाने के इच्छुक हैं तो देखिए अभी भी इसका इफेक्ट पित्ताशय की पथरी के ऊपर थोड़ा सा क्वेश्चनेबल है। हालांकि ये कॉन्ट्रैक्टेड गॉल ब्लैडर पे बड़ा बढ़िया काम करती है और बड़ा अच्छा रिवर्सल देने में मदद भी करती है। लेकिन अगर आप किडनी स्टोन्स में से इस्तेमाल करना चाहते हैं तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि भाई इस दवा को आप बर्बरिस वल्गैरिस के साथ में या हाइड्रेंजिया के साथ में अगर कंज्यूम करेंगे तो किडनी स्टोन आपके और जल्दी निकलेंगे, क्योंकि इसका जो डायूरेटिक इफेक्ट है ना, यानी पेशाब पैदा करने का इफेक्ट है, वो बहुत ही बढ़िया है, बेहद इफेक्टिव है। अब देखिए लिवर की ताकत को बढ़ाए रखने के लिए इस दवा को अगर आप लेना चाह रहे हैं बिना किसी बीमारी के, तो दिन में एक बार आप इस दवा को यानी Phyllanthus niruri को चाइना के मदर टिंचर के साथ में, यानी 10 बूंद दवा फिलेंथस की, 10 बूंद दवा चाइना की, अगर आप इन दोनों दवाइयों को साथ में मिलाकर यूज़ करेंगे तो आप दिन में एक बार कंज्यूम करें या दो बार, जब भी कंज्यूम करें आधा कप पानी में कंज्यूम करें, इससे आपकी लिवर की जो हेल्थ है ना वो इंप्रूव होने लग जाएगी, आपको 10 और दवा खाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब देखिए शुगर और बीपी जो है ना उसके लिए जो डोसेज है वो डॉक्टरी परामर्श में ली जाए तो ज़्यादा बेहतर है। इसके संग में कुछ और दवाइयाँ लेने से आपको और बेहतर परिणाम मिल सकते हैं। तो I hope कि मैंने इस वीडियो में जो आपको जानकारी दी है ना Phyllanthus niruri यानी bhumi amla के बारे में, बिल्कुल क्लियर कट थी, टू द पॉइंट थी और आपके फायदे के लिए थी। तो भैया अगर ऐसे ही फायदे चाहिए ना तो थोड़ा सा हमें भी मोटिवेट करो, पहली बार चैनल पर आए हो सब्सक्राइब जरूर करो। और अगर आप वास्तव में होम्योपैथी से फ़ायदा उठाना चाहते हैं, डॉक्टरी परामर्श में इंटरेस्टेड हैं, आप इस नंबर पर कॉल करें, मेरे स्टाफ से बात करें, मेरा अपॉइंटमेंट मिलेगा तो मैं आपसे बात ज़रूर करूंगा और बेस्ट होम्योपैथिक ट्रीटमेंट जैसे भी दे सकते हैं आपको हम ज़रूर देंगे। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, मेरी तरफ से नमस्कार, थैंक यू एंड जय हिंद।